बीते दिनों Bharat bandh के दौरान हुई हिंसा के बाद देश की राजनीति गर्मा गई है। Dalit नेताओं के आरोप है कि police झूठे केसों में गिरफ्तारी कर दलितों को जेल में बंद कर रही है। वहीं बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि देश में Emergency से भी बदतर हालात हैं। राजनीतिक हमले तेज हुए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात कर इस पूरे मामले में रिपोर्ट मांगी है। क्या है यह मामला, आइए जानते हैं। दरअसल दलितों के मुद्दे पर राजनीति 20 मार्च को आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद गरमाई। एक मामले की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने Sc/ST act के प्रावधान में बदलाव करते हुए अग्रिम जमानत को मंजूरी दे दी। इसके बाद दलितों ने इस फैसले का विरोध करते हुए 2 अप्रैल को Bharat bandh का ऐलान किया, लेकिन इस दौरान देश के कई इलाकों में हिंसा और आगजनी हुई। कुल 12 लोगों की मौत हुई। इसके बाद कई राज्यों से खबरें सामने आई कि police ने झूठी गिरफ्तारी कर दलितों को जबरन जेल में बंद कर दिया है। वहीं यूपी के रॉबर्टगंज से bjp सांसद और Dalit नेता chotelal kherwar ने cm yogi की शिकायत pm modi से करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री योगी ने डांट कर भगा दिया, जबकि bjp सांसद udit raj ने कहा कि सरकार दलितों को प्रताड़ित कर रही है। इस पूरे मामले में रविवार को बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि चाहे केंद्र की मोदी सरकार हो या bjp शासित राज्यों की सरकार, सभी जगह दलितों पर अत्याचार हो रहा है। देश में Emergency से भी बदतर हालात हैं। इससे पहले congress अध्यक्ष rahul gandhi ने baba saheb की मूर्तियों की टूटी हुई तस्वीरें शेयर कर मोदी सरकार पर निशाना साधा। rahul gandhi ने मोदी सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि मोदी सरकार ने आंबेडकर को दिया सम्मान। मामला गर्माता देख आनन फानन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से चर्चा कर इस पूरे मामले में विस्तार से रिपोर्ट देने के लिए कहा है। हालांकि मोदी सरकार इस पूरे मामले में अपने विरोधियों को कैसे जवाब देगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ।